दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे bunk bed या तो डबल स्टोरी बेड कितने रुपए का बनता है, कितना लोहा लगता है, लेबर कितनी लगती है और इसके अलावा अगर आप खुद से बनाना चाहते हैं तो उसमें भी कौन कौन सी पाइप लगी है, क्या क्या सामान लगा है, ये पूरी जानकारी आज के वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है मोली सिंह, आप देख रहे हैं SS fibre glass and fabrication works. दोस्तों यह जो bunk bed बना हुआ है, सबसे पहले साइड से यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये 1.5 इंची 1.5 सूत की एंगल है, 40-5 की एंगल है, 40-5 की 4 एंगल लगी हुई है। यहाँ तक जो हाइट है 5 फीट है, यहाँ तक जो हाइट है 5 फीट। ये चारों तरफ 40-5 की 1.5 इंची 1.5 इंची 1.5 सूत की एंगल लगी हुई है। इसके बाद यहाँ पे एक सीढ़ी लगाई गई है। दोस्तों ये जो सीढ़ी है यह 45 इंच की सीढ़ी बनाई है, 11 इंच चौड़ाई है, 12 इंच भी रख सकते हैं। थोड़ी सी ना इसमें साफ सफाई कम दी है काम में, लेकिन अच्छी सफाई हो सकती है इसमें। और इसके बाद मैं बात करूंगा यहाँ पे जो ये जो पहला जो बेड है नीचे वाला, इसकी ज़मीन से जो हाइट है 16 इंच, 16 इंच। उसके बाद जब हम यहाँ पे बैठते हैं, कितना भी कोई लंबा बंदा होगा, यहाँ पे स्पेस है, आराम से स्पेस बच रहा है। मेरे ऊपर अभी 2 इंच जगह बच रही है, अंदर आने के बाद 3 से 4 इंच जगह हो जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और टोटल जो हाइट है यहाँ तक एंगल की, ये 5.25 फीट है, 5 से 5.25 फीट। और ये वाला जो लगाया गया है सेफ्टी गार्ड, इसे आप बोल सकते हैं कि बंदा इससे नीचे ना गिरे, यह इसकी लंबाई है 3.5 फीट। और यहाँ पे भी जगह छोड़ी है, यहाँ पे भी थोड़ी सी जगह छोड़ी हुई है। ये जो चौरस पाइप लगाई है ना, इसकी बजाय गोल पाइप लगाना चाहिए। जैसे ये 5 सूत की पाइप है, यहाँ पे 0.75 इंच की पाइप लग सकती है गोल, वो ज़्यादा बढ़िया रहेगी। ये तिखी होने की वजह से थोड़ी बहुत लगने का खतरा होता है। और यह जो दोनों का आपस का गैप है ये 45 इंच या 4 फीट भी आप रख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों वजन की बात करेंगे। और ये जो पाइप है, ये वाली, यह पाइप 1.5 एक की है, 1.5 एक की 8 किलो वाली पाइप से ये फ्रेम बना है। अब बात करेंगे इसका वजन और सारी जानकारी। बाकी आप इसे फोल्डिंग भी बना सकते हैं। फोल्डिंग का मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये देखें, इसको फोल्डिंग बनाया हुआ है, ये एंगल लगाई थी लेकिन इसको बाद में वेल्डिंग कर दिया गया है। पहले फोल्डिंग था, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, पहले ये फोल्डिंग था तो दिक्कत कर रहा होगा, इसलिए फोल्डिंग ख़त्म करके इसको वेल्डिंग ही कर दिया परमानेंट। इसको इसी तरीके से फोल्डिंग भी बना सकते हैं। दूसरी चीज़, एक चीज़ का ध्यान रखना है, एक ही साइड में ये सेफ्टी गार्ड आएगा, सामने वाली साइड में नहीं आएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पाइप है इसका यहाँ से ऊपर का जो गैप है पूरा 9 इंच है, 9 इंच, यहाँ से ऐसे 9 इंच है, बाहर से बाहर का, अंदर से अंदर का 7.5 इंच का गैप है। यहाँ से ये वाला जो गैप एक बार मैं आपको और दिखा दूं, ये वाला जो गैप है ये पाइप से यहाँ तक का गैप, ठीक है। अभी दोस्तों वजन की बात करते हैं, बाकी लगभग सारी जानकारी मैंने आपको दे दी है। सेल्फ ड्रिलिंग स्क्रू की सहायता से यहाँ पे ऊपर बोर्ड टाइट किया गया है। ये देखें 8 नंबर के जो सेल्फ ड्रिलिंग स्क्रू हम शेड में यूज़ करते हैं, 1 इंच 1.5 इंच वाले, उनसे इसको यहाँ पे फिक्स किया गया है। बाकी 4 इंच वाले जो स्टार पेच होते हैं ना, वो ज़्यादा बेटर है। यह जो स्क्रू हैं ये थोड़े थोड़े ऊपर दिखाई दे रहे हैं, दिखाना बड़ा मुश्किल हो रहा है, इसमें दिखा देते हैं। ये देखें ये थोड़े थोड़े ऊपर दिखाई दे रहे हैं, हालांकि इसके ऊपर गद्दा आ ही जाना है, फिर भी स्टार पेच अगर लगाए होते तो पूरे अंदर घुस जाते हैं वो, और ये चीज़ ऊपर जो कपड़े फाड़ने के लिए ये नहीं होगा फिर, ठीक है। ये हो गया। अब बात करेंगे दोस्तों इसके वजन की। बनाने वालों को लगभग पूरी जानकारी मैंने दे दी है। चौड़ाई 3 फीट, लंबाई 6 फीट, ठीक है। हाइट 5.25 फुट, ये जो हाइट है 5.25 फीट के आसपास, कोई 2 इंच ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। अब बात करेंगे इसके वजन की, लेबर और बोर्ड, सारा सामान कितने रुपए का आता है और कितना माल मटेरियल लगता है। तो दोस्तों सबसे पहले लोहा 30 किलो, 30 kg लोहा आज के रेट के हिसाब से 2100 रुपये का लोहा लगा इसमें, 30 kg, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकता है। इसके अलावा लेबर, कारीगर, मतलब कि हम इसको बनाने की 1500 रुपये लेबर लेते हैं, 1500 रुपये लेबर लेते हैं। इसके अलावा और खर्चा जो है पेंट का 300 रुपये, 200 रुपये के सेल्फ ड्रिलिंग स्क्रू जो ऊपर लगे हैं वो, और ये वाले नट, और अगर फोल्डिंग बनाना चाहें तो यहाँ पे जो नट लगेंगे ये सारे मिला के 200 रुपये के। दोस्तों इसके अलावा अब रह जाता है सिर्फ ये वाला जो प्लाई बोर्ड लगा है, प्लाई बोर्ड जो इसके ऊपर लगता है, नीचे से दिखा दें जरा, ये नीचे से ये प्लाई बोर्ड लगा हुआ, और नीचे से आने के बाद एक चीज़ और याद आ गई है मुझे, यहाँ पे सपोर्टें भी लगेंगी 2, बराबर डिवाइड करके यहाँ पे 2 सपोर्टें भी लगेंगी, ठीक है। ये जो बोर्ड है ये 800 रुपये के आसपास बढ़िया क्वालिटी का मार्केट में मिल जाता है। हालांकि मुझे किसी कंपनी का नाम तो पता नहीं है, फिर भी आप खुद से ही ट्राई कर लेना। 800 रुपये के आसपास यह बोर्ड जो है ये मार्केट में मिल जाता है। तो 1600 रुपये के 2 बोर्ड हो गए दोस्तों। कुल मिला के यह जो bunk bed या double story bed है, इसका कुल खर्चा 5700 रुपये, और गद्दे इसमें नहीं है, ना ही पिल्लो है, ये चीज़ें नहीं है, सिर्फ बाकी का सामान जो आप देख रहे हैं गद्दे छोड़ के बाकी पूरा 5700 रुपये में रेडी हो जाएगा। 200-400 रुपये ऊपर नीचे हो सकते हैं, अलग अलग शहरों में, अलग अलग स्टेटों में सारे सामानों के रेट अलग अलग होते हैं, तो ये इसमें 200-400 रुपये रेट ऊपर नीचे हो सकता है। बाकी ये फाइनल रेट है। 5700 रुपये में ऐसा वाला bunk bed आप बना सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, एवरी संडे रात को 9 बजे मैं लाइव आता हूं। अगर आपका कोई सवाल, सुझाव या अनुभव है तो आप मेरे साथ आके साझा कर सकते हैं संडे लाइव में। इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी मोली सिंह 1986 है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।